एक छोटा सा टॉपिक है और वह है एन्थेल्पी ओफ सेल रियक्शन्स तो यह बहुत इजी टॉपिक है हैडिंग डालीजी काल्कूलेशन्स ओफ एन्थेल्पी ओफ सेल रियक्शन्स एक और जी जाएगी इसके अंदर एन्थेल्पी ओफ सेल रियक्शन्स एक और जी जाएगी इसके अंदर सकते हो या सेल टैंपरेचर कांस्टाइंट बोल सकते हो जैसे याप केमिकल काइडिक में तंपरेचर कउफिशंट बोलते हो न से लर्क्रोगंश्िटी में उल्हां टम चलती अगर हमने इसका differentiate कर दिया ती के respect में partial differentiation तो हमारे लिए क्या हो जाएगा बोलो यह सोनो partial differentiation respect to temperature तो जब हम ली यह किया है तो हमारे पास partial differentiation respect to delta t के respect में यह tends to zero आजाता है बहुत जादा फर्क नहीं पढ़ रहा है और यह delta t delta t cross हो गया है तो यह हमारे लिए हो जाएगा delta s और यह हमारे पास हो जाएगा delta g by delta t तो एक तरह से हमारे लिए delta s की value क्या हो जाएगी अगर direct लिखे तो minus भी लगेगा बहुलो यह सुनो तो यह हमारा एक काम हुआ जिसको हमने important reactions ले लिया अब अगर हम ध्यान से सुनना अगर हम यहाँ पर delta s की value को आगे further use करना चाहें बापे second point we know again delta g equal to delta h minus t delta s और इस बार delta g की value मैंने रख दी minus nef रख सकता हूं मैं delta g की value हम जानते है n e f होता है तो यहां रख दिया है n e f delta h की जगह delta h t की जगह t और delta s की जगह हमने वहां से उठा दिया minus delta delta g upon delta t बोलो yes minus से minus cross हुआ plus तो minus n e f delta h plus t की जगह t delta g delta g की जगह आप क्या लिखेंगे n e f यहां पर भी रख सकते हैं और delta t यह वाली value उस तरफ ले गए या यह वाली value इस तरफ लिया है बात एक ही है पहले आप sign देख लीचे आपको समझ में आ गया कहीं कोई गलती नहीं हो रही है एक गलती हो रही है कि जब आप delta g की value रखेंगे minus तो यह बापिस minus आएगा कुछ समझ में है क्यों क्योंकि यह minus minus हो प्लस हो गया delta g की value क्या है minus है नहीं f तो यह value इस तरफ आएगी तो आपके बास delta h की value क्या आजाएगी इस जगह t into n into f जो constant है वो बाहर ले रिके आजाओ delta e by delta t minus n e f यह इस तरफ आ रहा है तो minus n e f हो गया अब आप एक काम करो ठीक है कोई दिक्कत नहीं यह equations आपके पास आ गई अब इसमें कौन सी चीज क्या है उसको समझते है सबसे पहले delta h हमारे पास क्या है enthalpy of enthalpy change of enthalpy enthalpy of enthalpy change of cell reactions जो भी cell reaction हो रही है उसकी reaction इसको बोल सकते है heat of cell reaction भी बोल सकते है heat heat of cell reactions यह हमारे पास होगे heat of cell reaction एक और है T हमारे पास क्या है temperature delta E by delta T क्या बता रहा है एक तर से इसी को बोलते है हम temperature coefficient temperature coefficient of cell temperature coefficient of cell ठीक है इसके अलावा N क्या है transfer of electron transfer of electron in given cell reactions given cell reactions यह given cell reaction में transfer of electron हो गए F क्या है यहाँ पर Faraday constant Faraday constant जिसकी value क्या होती है 9,6,5, double, 0 दिख रहा है कोई दिखकत नहीं है 9,6,5, double, 0 तो यह छोटा छोटा सा points आपके पास clear होना चीए यह सब रख दिया यानि हमारे को इतना temperature change करने पर इतना amount में E cell change हो रहा है E यहाँ पर क्या है EMF of cell और यह जिस जगा हमारा temperature दिया है उस जगा यह E है उस particular temperature पर E की value ही है और यह हमारे पास cell reaction हो गई तो इस formula पर हमारे पास question आया है 2019 J.E.M.S. April नहीं सरी 12th January 12th January 1st shift आगई पास हमें उसके अंदर आपको यह value दी थी N आपको दिया है E आपको दिया है F आपको मालूम है T आपको दिया है और डेल्टा है आपसे पूछा जा रहा है अचा दूसरा पॉइंट अगर डेल्टा है वगेरा यह सब दिया जाएगा तो क्या आप इस जगह डेल्टा E by डेल्टा T टेंपरेचर कॉफिशेंट भी निकाल सकते हो यह दे दिया जाएगा तो डेल्टा E by डेल्टा T निकाल सकते हो जिसका आप क्या बोलते हो टेंपरेचर कॉफिशेंट ऑफ सेल अचा एक और चीज यह सेल रियाक्शन है अगर आपसे cell efficiency पूछा जाए तो वो भी आप निकाल सकते हो तो cell efficiency क्या होगा efficiency of cell इसको बोलेंगे cell efficiency और यह हो जाएगा एक तरसे delta G upon delta H क्योंकि यह useful work है और यह heat of cell reaction है पसेंटेज में पूछा जाए मल्टिप्लाबा हंड्रेट कर दो लिखो इसको